एимо surtas hai या नहीं है यूँकि इलाज तो अभी तक सर्दी जुख्ाम का भी नहीं है सर्दी जुख्ाम का भी कोई वैक्सीन नहीं है क्या हूं उससे ढ?, नहीं ढ़ते हैं क्यों क्यूंकि कर लिए होते हैं ने टेस्क एक सो तीस करोड का तो कितना नंबर निकल गर के आ जाता नियर बूट पांच करोड इसका मतलब पांच करोड लोगों को या तो आज की रेट में है या हो चुका है और एक और मज़े की बात यह है कि कोरोना में ऐसा नहीं है कि जिसको भी होता है उन सब के सिम्टम्स आते हैं 80% से जादा जो केसिस होते हैं वो असिम्टोमाटिक होते हैं उन में कोई सिम्टम्स नहीं आते हैं यानि अगर मुझे हो गया है और मैं ठीक भी हो गया हूं तो मुझे पता तक नहीं है उत तब मुझे पता लगेगा अगर मैं अपने टेस्स क तो पांच करोण में से 5,800 डेथ हुई है, पहले तो इसको कैलकुलेशन को ठीक करना है, डेथ को अंडर रिपोर्ट करने का कोई तरीका नहीं है, बल्कि ओवर रिपोर्ट किया जा सकता है, ओवर रिपोर्ट कैसे, for example, आपकी बॉड़ी में टेस्ट हुआ, आपकी बॉड़ी इससे जादा होने के चांसे बहुत काम है, बट एक बर को माल लेते हैं कि इतना ही है नुबर, ना कम है न जादा है, तो इतनी परसंटेज निगल गर के आई, पांच करोण में से अगर 5,800 डेथ हुई हैं, तो क्या परसंटेज निगल गर के आई, नियर अबाउट 0.01 परस हैं, हर 4 मिनिट में एक डेथ होती है, रोड एक्सिडेंट की वज़े से, और अगर अभी आप देखो के सड़कों पर एक बहुत ही फणी चीज नजर आ रही है, टूबिलर पर जा रहे हैं, मास्ट चमने लगाए हुए हैं, कभी भी नोट करना इस चीज को, हलमेट नहीं प हैं, और मीडिया डर को और बढ़ाता चला जा रहा है, और क्योंकि सही इंफोर्मेशन किसी के भी पास में नहीं है, या सही क्यालकुलेशन किसी के पास में नहीं है, यह जो अभी हम कर रहे हैं, इसको मैथमेटिकल मॉडलिंग बोलते हैं, यानि एक डेटा को देख करके, एक मॉडलिंग करी जाए, और फिर समझा जाए कि एक्चुल में जो सही डेटा है, वो क्या है, यह नहीं कि लिमिटेट डेटा के बेस में कोई भी कॉंक्लूजन ड्रा कर लें, और उसके बेस में डरते रहें, तो अगर इसका डेथ रेट पॉइंट जीरोवन परसंट है, तो आम सब इतना डर क्यों रहें, क्या कुछ और है जिससे हमको डरना चाहिए, जिससे हम नहीं डर रहे है, जिसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा है, जो इससे लाग दूना जादा बहयानक है, मनलब कोरोना से लाग गुना जादा खतरना कुछ है जिससे हम नहीं डर रहे हैं और इससे हम डर रहे हैं वो क्या है जिससे हमको डरना चाहिए Unemployment अभी पीछे कुछ आर्टिकल जाये थे न्यूस पेपर में जहां पे एक फिगर आई थे निकल करके यहां पे आया था कि 13 करोल लोग unemployed हो गए इस फिगर से हमको डरना चाहिए 13 करोल लोग unemployed होने का मतलब हम समझते हैं कि इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है अगर economy point of view से देखोगे कि यह जो 13 करोल लोग है यह अपने जो खर्चे हैं वो अब बहुत ही limit में कर देंगे जिस बंदे की नौकरी चली गई है क्या वो जा करके market में नए एक अपड़े खरीदेगा क्या अपने बच्चों को ले खिलोने खरीदेगा travel and tourism तो भूली जाओ ऐसी और हजारों industries हैं जिनकी धजियां उड़ जाएगी क्योंकि डिमांड कम उजाएगी overall economy के लेवई बहुए जब डिमांड कम उगी तो क्या करना पड़ेगा in brands को इन companies को क्या करना पड़ेगा, इन manufacturers को क्या करना पड़ेगा अपनी supply को कम करना पड़ेगा जितनी उन्होंने सप्लाई कम करी और बढ़ गया कि आज जो नंबर 13 करोड़ है वो बढ़ गर कि कितना हो गया 20 करोड़ यानि यह पूरा का पूरा लूप बन जाएगा इस लूप को बोलते हैं रिसेशन जो ग्लोबली और डी रिसेशन आ चुका है और अगर यही रिसेशन और डीप होता चला जाए तो उसको बोलते हैं डिप्रेशन जहां से एक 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 एकोनोमी को भार आने में 5-10 साल लगते है तो एकोनोमी का पहले ही बुरा हल था प्लस इस कोरोना के वैसे और बुरा हल हो गया है प्लस जो रहा सहा हमारा जो अपना डर है वो सिचुएशन को और खराब करता चला जा रहा है और इस डर को हर कोई बढ़ा रहा है कोई भी कम करने का काम नहीं कर रहा है अगर आप मेरे स्टैंट पॉट्ट से देखो कि तो डरने की कोई जरुवत ही नहीं है क्योंकि जो डेथ रेट है वो बहुत ही कम है तो आम डर क्यो रहे है सोचो बस इसलिए कि डेथ नहीं होनी चाहिए अगर यह हमारा अबजेक्टिव है कि डेथ नहीं होनी चाहिए मतलब हम कहते है कि कि किसी की डेथ नहीं होनी चाहिए तो फिर तो लॉक्डाउन पर्मनेंट हो जाना चाहिए सबकों पर निगलना ही नहीं चाहिए क्योंकि सीधा सीधा डेड़ लाख डेथ बचेंगी डेड़ लाख लोग जो हर साल एक्सिडेंट में मरते हैं उनको बचा सकते हैं ना उनकी लाइब बच जाएगी पर्मनेंट कर दो लॉक्डाउन को कैसा है आईडिया यह बिल्कुल ऐसा है जैसे मैंने एक आदमी की एक कहानी सुनी थी उसके घर में एक चुहा कुश गया तो उस चुहे को उसने पकड़ने की बड़ी कोशिश करी लेकिन उस चुहे को नहीं पकड़ पाया तो एंड में उसने क्या क्या घर पे आग लगा दी उसके बाद भी चुहा तो बच करके निगल गया घर चला गया घर जल गया यही हालत है इसकी कोरोना की इस दर को अमको खत्म करना पड़ेगा तब जा करके इस प्रॉब्लम का एक्च्वल में सॉलूशन निकलेगा जो रियल प्रॉब्लम है और रियल प्रॉब्लम कोरोना नहीं है रियल प्रॉब्लम क्या है हमारी जो एकॉनमी है रियल प्रॉब्लम क्या है अनिम्प्लोईमेंट तो इस वीडियो की थुरू में अपनी कि जो critical cases है बस उनी का test करो क्योंकि उनी को hospital में admit करने की ज़रो होता है तो उनी का test होना चाहिए न जो वैसे ही ठीक हो रहे हैं अपने आप ही ठीक हो रहे हैं इनको minor symptoms है और उन खुद ही ठीक हो रहे हैं उनका test करने की क्या ज़रोत है उससे तो panic और बढ़ेगा अगर test कर भी दिया तो हम करने क्या वाले हैं उनको क्या hospital में admit करने वाले हैं नहीं घर पे quarantine करने वाले हैं अभी जो quarantine वाला फंडाई ये भी जब बेश चोटा होता है तब तो काम करता है जब करोड़ों में हो जाता है तब काम नहीं करता है मैं अगर example से समझाने की कोशिश करूँ जो मेरी thought processes को imagine करो एक ऐसी situation है कि हमें घर में है और चारों तरफ से बाल आई हुए और ये जो घर है हमारा वो ऐसा है इसको imagine करो जहां पे हजारों दर्वाजे हैं तो हम क्या करें इसमें से एक दर्वाजे को पकड़ ले और उसी को पक्का करते चले जो यह है क्वारेंटी और बाकी के हजारों खुले पड़े एक को हम पक्का करते चले जा रहे है क्योंकि यहां से पानी अंदर नहीं आना चाहिए है इंडिया की population क्या है 130 करोड है कितने ओर कि अभी तर्ब कर ने को थि करी नहीं सकते तों नचले जा रहे है या तो सब करो और सब मेंसे सब को देख कर करके सब को क्वारिंटु बन कर्धों यह बिल्कुल ऐसा हुआ कि वो जो घर है जिसकी मैंने भी बात करी या तो उसको हर तरह से सिक्योर करो कि अगर उसके हजार दरवाजे हैं तो एक को बंद मत करो सारे बंद कर दो तब आप कह सकते हो कि या पानी अंदर नहीं आएगा कि हमने 130 करोड लोगा टेस्ट कर लिया है उसमें से केसिस निकल गए है 6 करोड और 6 करोड को हमने कुरिंटीन कर दिया है अब यह आगे नहीं फैलेगा अब 6 करोड से 10 करोड पर नहीं जाएगा बट अमने टेस्ट भी करें 40 लाग जिसमें से केसिस आए 2 लाग अगर इन 2 लाग को हमने कुरिंटीन कर भी दिया तो बाकी करोड लोग तो बाहर घूम रहे हैं न तो इससे होगा क्या तो अब अमको समझ जाना चाहिए कि इसको रोकने का कोई तरीका नहीं तो अब इसका practical solution क्या है गर्मेंट की तरफ से हमको सिर्फ यह information चाहिए कि भईया अभी कितने beds occupied हैं आपकी state में और अभी कितने और आपने arrangement कर रखा है और कितने और कर सकते हो अब वो beds आए किसी hospital में हो चाहे किसी hotel में हो और प्लस यह information क्यों नहीं जारी लोगों के पास में कि इतना डरने की जरूत नहीं है जितना आप डर रहे हो हाँ ठीक है precautions low, safety measures low, social distancing को maintain करो लेकिन इतना डरने की जरूत नहीं है जितना आप लोग डर गए हो क्योंकि death rate कम है यह information जानी चाहिए ब लोगों के पास में वक्त आ चुका है अगर यह नहीं गई तो problem solve नहीं होने वाली economy के level ते confidence खत्म हो चुका है reality को हमको पहले समझना होगा अभी problem क्या हो रही है हम कह रहे है कि construction activities allowed है government को क्या अलग रहा है allowed बोल करके सारी problem solve हो जाएगी allowed तो हो गई बट मेरे जो friends है जो construction industry में है वो बता रहे हैं कि labor ही नहीं है labor सारी अपने गाउं चली गई है तो अब कौन construction करेगा वहां पर अब यह labor चली तो गई है इसको वापिस कैसे बुलाओ गे मीडिया में अगर रोज यह धिखेगा कि cases बढ़ रहे, cases बढ़ रहे, cases बढ़ने वापिस आएंगे वो लोक एक से लाख नहीं आएंगे तो उनको के और मीडिया में क्या दिखना चाहिए नूस में क्या दिखना ह crédिए बढ़ाओ मत, समझ गए, एक लाग के, डेज लाग टेस्स मत करो दिन के, दो लाग मत करो, क्योंकि तब भी 36 साल लगेंगे पूरा करने में, अगर आपने स्पीड डबल भी गर दी, तब भी 18 साल लगेंगे, 18 साल तक तो पता नहीं, ये बिमारी कहां होगी, किसी को यार तक होगा, तो करना क्या है गवर्मेंट को, अगर थोड़ा सा सेंसिबली चले, कि टेस्स को धीरे धीरे कम करते चले, यानि एक लाग से 90 जार कर दो, फिर कुछ दिन बाद 80 जार कर दो, फिर 17 जार कर दो, इसकी वेज़े से क्या होगा, मीडिया में केसिस कम होते वे दिखेंग कम पैनिक फैलेगा लोगों में धीरे-धीरे लोग भार निकलना शुरू होगी, जो अभी need of the hour है, धीर-धीरे लोग भार निकलेंगे धीरे-धीरे डिमांड बढ़ेगी, धीरे-धीरे लोगों में confidence आएगा, धीरे-धीरे लोग जो गाओं चले गए हैं वो बापिस आएं तो क्या होगा बैटरी डाउन हो जाएगा उसको क्या करना पड़ेगा उसको धक्का मारना पड़ेगा तो अभी उस धक्के की जरूरत है जंप स्टार्ट की जरूरत है अब जो टाइम है वो डरने का नहीं है इस दर को खत्म करने का है कि कुरोना ने जितने लोगों को नहीं मारा ये डर मारने वाला है असले तो अब इस डर को खत्म करने का टाइम आ गया है अब हम सब को मिल करके दिमाग ये लगाना है ये नहीं कि डर को कैसे बढ़ाएं बल्कि दिमाग ये लगाना है कि डर को कैसे कम करें या खत्म करें और लोग के confidence को कैसे वापिस से लेकर गया है